Hi everyone, exam medicine channel में आप सभी का स्वागत है। हम यहाँ पे कंप्यूटर लिटरेसी के प्रैक्टिस सेट को कर रहे हैं। प्रीवियस ईयर में जो भी प्रश्न पूछे गए हैं आपकी पीसीएस परीक्षा में, आरओ एआरओ परीक्षा में और अन्य एग्ज़ाम में, वहीं से ये प्रश्न लिए गए हैं। आपको मैंने प्रैक्टिस वन प्रोवाइड किया था, आज इसका सेट नंबर टू है। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहला आपका प्रश्न है आज का, DVD, static RAM, cache memory एवं हार्ड डिस्क में से सबसे तेज़ मेमोरी कौन सी होती है? तो कैश मेमोरी होती है। देखिए, कैश मेमोरी लगाते ही इसलिए हैं सीपीयू में कि जो आप इंस्ट्रक्शन देते हैं या कोई चीज़ यूज़र देता है उसकी स्पीड को मेंटेन करने के लिए ही लगाई जाती है। तो कैश मेमोरी सबसे फास्ट होती है। आगे देखेंगे, बस, रिंग, स्टार एवं ट्री में से इंटरनेट सिस्टम किस तकनीकी का प्रयोग करता है? तो जो इंटरनेट सिस्टम है वो ट्री का प्रयोग करता है। अब हम बात करेंगे कि बस क्या है, रिंग क्या है। ये टोपोलॉजी है, ठीक है। टोपोलॉजी का मतलब देखिए कि जो हमारी नेटवर्किंग होती है, जब हम किसी कंप्यूटर को कनेक्ट करते हैं तो जो दिया गया है बस, रिंग, स्टार, ट्री, ये सब नेटवर्क जो होते हैं कंप्यूटर को जोड़ने का काम करते हैं। जिस तरीके से इनका नाम है उसी तरीके से सिस्टम को इसके द्वारा कनेक्ट किया जाता है, ठीक है। जो बस होता है इस तरीके से बना होता है और यहाँ पे जो है एड्रेस बस होते हैं, यहाँ से जाते हैं और यहाँ से कंप्यूटर का कनेक्शन हो जाता है। उसी प्रकार से रिंग है, तो रिंग का मतलब आप समझ सकते हैं कि जो है राउंड की तरह से होता है, सर्कल में। अगर हमें सिस्टम को कनेक्ट करना है तब हम रिंग टोपोलॉजी का यूज करते हैं। स्टार टोपोलॉजी का मतलब होता है इस प्रकार से एक सिस्टम दूसरे सिस्टम से कनेक्ट होता है, आमने सामने लगाए जाते हैं, ठीक है। ये स्टार टोपोलॉजी होती है। और ट्री टोपोलॉजी का मतलब होता है, आप समझ सकते हैं, ट्री का मतलब पेड़, पेड़ है अगर तो उसकी बहुत सारी शाखाएं होती हैं। तो इंटरनेट सिस्टम का पूछ रहा है कि कौन सी तकनीकी का यूज़ करेगा, किस टोपोलॉजी का, तो ट्री टोपोलॉजी का यूज़ करते हैं। ट्री टोपोलॉजी का मतलब समझिए, जैसे मान लो ये कोई पेड़ है, ठीक है, ट्री है, तो उसके कई भी ब्रांच हो सकते हैं, कहीं से भी हम इसे निकाल सकते हैं। तो जो ट्री टोपोलॉजी है इंटरनेट सिस्टम को जोड़ने के लिए यूज़ किया जाता है, क्योंकि हमें कंप्यूटर कहीं पर भी जोड़ना हो सकता है, ठीक है, किसी बड़े एरिया में, छोटे एरिया में, जिस तरीके से आप चाहें यूज़ कर सकते हैं। यही होती है आपकी ट्री टोपोलॉजी। और ये जो दिया गया प्रश्न है इसमें से इंटरनेट सिस्टम जो है ट्री टोपोलॉजी का यूज़ करता है। आगे बढ़ते हैं, दिया हुआ है बिट छोटा रूप है किसका, तो बाइनरी डिजिट का। बाइनरी डिजिट का छोटा रूप होता है बिट। माउस को दो बार क्लिक करने पर सूचना जाती है, सीपीयू में जाती है। सीपीयू जो होता है कंप्यूटर का ब्रेन होता है, पता है आपको। आगे देखेंगे यूपीएस, यूपीएस का फुल फॉर्म पूछा गया है तो उसका मतलब होता है अनइंटरप्टेड पावर सप्लाई। देखिए यूपीएस का आप यूज़ हमेशा करिए या ना करिए, ऐसा नहीं है कि आपका सिस्टम काम करेगा नहीं, ठीक है। यूपीएस लगाएंगे तो भी चलेगा, नहीं लगाने पे तो भी चलता है। यूपीएस क्या होता है, एक तरीके से आप समझ सकते हैं स्टेबलाइज़र का काम करता है।
और आप जैसे सिस्टम मान लीजिए चला रहे हैं, आपका कंप्यूटर सिस्टम है, अगर लाइट आपकी जाती है, ठीक है, इलेक्ट्रिसिटी जैसे ही कट होगी तो ऑटोमेटिक सिस्टम बंद हो जाते हैं। अगर यूपीएस लगा होगा तो आपको कुछ मिनट का टाइम मिल जाता है जिससे कि आप प्रॉपरली अपने सिस्टम को शट डाउन कर सकते हैं, ठीक है। और जितनी पावर सप्लाई देनी चाहिए सिस्टम को उतनी ही मिलती है, ठीक है, यूपीएस अगर लगा है तो। अगर ऐसा नहीं है तो क्या होगा, जितने भी डायरेक्ट सप्लाई आ रही है और आपके कंप्यूटर सिस्टम को वो ख़राब कर सकते हैं। यूपीएस आप यूज़ कर भी सकते हो, नहीं भी, कुल मिला के सेफ्टी के लिए ही है। आगे देखेंगे किस प्रकार की डिजिटल फाइलें ईमेल में से संबंधित हो सकती हैं। तो संगीत, डॉक्यूमेंट, फोटो, ये कॉमन चीज़ है। जो चीज़ आप लोग मेल करते हैं, पूछा जा रहा है उसमें क्या क्या कर सकते हैं। म्यूज़िक भेज सकते हैं आप, कोई डॉक्यूमेंट भेज सकते हैं, फ़ोटो भेज सकते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें की जा सकती हैं ईमेल के द्वारा। फिज़िकल और नेटवर्क लेयर के बीच में कौन सी लेयर पाई जाती है? तो डेटा लिंक लेयर होती है। देखिए एक होता है ओ एस आई मॉडल, आपको इतना पढ़ना नहीं है तो मैं यहाँ डिटेल आपको बहुत नहीं बता रही हूँ। एक होता है, आपने अगर फिजिक्स पढ़ा होगा तो उसमें भी होता है फिर फाइव लेयर और सेवन लेयर लेयर की होती है, तो उसमें कई लेयर होती है, जैसे फिजिकल लेयर, नेटवर्क लेयर होता है, डेटा लिंक लेयर होता है। तो ये पूछा है कि जो फिजिकल लेयर है और नेटवर्क लेयर है उसके बीच के लेयर को क्या कहेंगे, तो डेटा लिंक लेयर कहेंगे। आप यहाँ पर सिर्फ इतना ही जानिए। आगे देखेंगे डेजी व्हील प्रिंटर का प्रकार बताइए, तो आ, होता है आपका इम्पैक्ट प्रिंटर। देखिए लिखा है डेजी व्हील प्रिंटर का प्रकार है इम्पैक्ट प्रिंटर, ठीक है। आगे देखते हैं तलाश है इंटरनेट पर एक मल्टीमीडिया पोर्टल तथा एक ऑप्टिकल कैरेक्टर रिकॉग्निशन है। इसका संचालन सीडेक द्वारा देवनागरी में किया जाता है। जो तलाश है ये वर्ड लिखा हुआ है वो है क्या पूछा गया है, तो ये इंटरनेट पर एक मल्टीमीडिया पोर्टल तथा एक ऑप्टिकल कैरेक्टर रिकॉग्निशन तथा इस इसका संचालन सीडेक, सीडेक कंपनी मैंने बताया था पुणे की है, तो सीडेक द्वारा देवनागरी में किया जाता है, ठीक है। और अभी आपने जो भी प्रिंटर के बारे में पढ़ा, डेजी व्हील प्रिंटर, प्रिंटर भी दो प्रकार के होते हैं, इम्पैक्ट प्रिंटर होता है, नॉन इम्पैक्ट होते हैं, ठीक है। नॉन इम्पैक्ट में साउंड की आवाज़ नहीं आती, जो आपके लेज़र प्रिंटर होते हैं जो ज़्यादातर यूज़ होते हैं वो आपके नॉन इम्पैक्ट होते हैं। आगे बढ़ते हैं, साइबर लॉ की शब्दावली में डोस, डी ओ एस का मतलब बताइए। देखिए आप एक डॉस को जानते हैं, disk operating system, disk operating system, लेकिन साइबर लॉ की डिक्शनरी में या कह लें शब्दावली में इसका मतलब होता है डिनायल ऑफ सर्विस, ठीक है। याद रखेंगे कि आप किसके संदर्भ में ये प्रश्न पूछा जा रहा है, ध्यान देंगे, ठीक है। एक होता है आपका ऑपरेटिंग सिस्टम जिसका डॉस ही बोलते हैं, लेकिन उसको कहते हैं डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम, लेकिन यहाँ पर क्या है डिनायल ऑफ सर्विसेज, ये है साइबर लॉ के क्षेत्र में यूज़ करते हैं। जंक ईमेल को क्या कहते हैं, तो स्पैम कहते हैं। कल आया था स्पैम, मैंने बताया भी था। देखिए प्रोटोकॉल लॉगिन आर्ची है, ये क्या है? तो सूचना प्रौद्योगिकी की शब्दावली की भाग है। मतलब जो इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी होती है उसकी शब्दावली है। प्रोटोकॉल वैसे समझ सकते हैं, प्रोटोकॉल क्या होता है? रूल होते हैं। तो जो हमारे कंप्यूटर सिस्टम में जो भी आप काम करते हैं, चाहे नेटवर्क के माध्यम से करिए चाहे ऑफलाइन मोड में करिए, वो सब भी किसी न किसी प्रोटोकॉल के तहत ही होते हैं। वही सारी चीज़ें होती हैं। आगे देखेंगे, विद्या वाहिनी परियोजना किस बल, किस पर बल देती है? जो विद्या वाहिनी परियोजना है वो कंप्यूटर साक्षरता पर बल देती है। आगे बढ़ते हैं, एच टी एम एल का विस्तृत रूप बताइए। एच टी एम एल का विस्तृत रूप क्या होता है? Hyper text markup language, full form याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है। यू आर एल का भी पूछा जाता है, uniform resource locator. I B M का होता है international business machine. I B M आप, आप अक्सर देखते होंगे, आपके कीबोर्ड है, कंप्यूटर सिस्टम है, बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो कि इस कंपनी द्वारा बनी हुई मिलती हैं। कंप्यूटर हैकर क्या होता है? एक व्यक्ति जो व्यक्तिगत लाभ के जो है दूषित इरादे से कंप्यूटर सुरक्षा का पालन नहीं करता। कंप्यूटर हैकर, हैकर जो कंप्यूटर को हैक करता है। ये आम बोलचाल की भाषा में बहुत सुनने को आपको मिलता है कि किसी का कंप्यूटर हैक हो गया। हैक होने का मतलब तो वो हैकर होता है, वो कई तरीके के टेक्नोलॉजी यूज़ करके अदर किसी पर्सन के डेटा को चुराना, कुल मिला के वही होता है कंप्यूटर हैकर। देखिए, हैकिंग, स्टॉकिंग एवं सर्विस आघात की जो है मनाही है। साइबर क्राइम कार्य, मतलब साइबर क्राइम में क्या क्या आते हैं, तो हैकिंग, स्टॉकिंग और सर्विस आती है। ईमेल पते के दो भाग होते हैं, इसको बताइए। मैंने कल ईमेल इसको पहले ही बता दिया था, प्रयोगकर्ता का नाम एवं डोमेन नेम। जिन लोगों ने कल की वीडियो देखी होगी उसको ये क्लियर हो जाएगा कि यूज़र नेम और डोमेन नेम क्या होते हैं। आगे बढ़ते हैं, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग क्या है, तो दूर संचार प्रौद्योगिकी का उपयोग करते हुए वीडियो कॉल पर परिचालन करना। जब से कोविड आया है वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग जो है आम हो गया है, छोटे से बच्चे को भी इसके बारे में जानकारी है कि क्या होती है। आगे बढ़ते हैं, मेन्यू में किसकी सूची होती है? जो मेन्यू आप कोई भी खोलते हैं तो किस चीज़ की सूची वो होती है, तो कमांड की सूची होती है। Dot com, dot G O V, dot net जो है क्या है, तो वैलिड डोमेन नेम एक्सटेंशन है। कल मैंने एक्सटेंशन नेम भी बताया था, कॉम का मतलब कॉमर्शियल बताया ही था आपको, डॉट जी ओ वी रहेगा तो मैंने बताया गवर्नमेंट डॉट इन रहेगा तो इंडिया से मतलब है, इस तरीके से होता है। कल आए थे कल की वीडियो में, आप फिर से जाके देख लीजिए। आगे बढ़ते हैं,
अगले प्रश्न को देखते हैं। पहला कंप्यूटर किसने बनाया था? तो चार्ल्स बैबेज ने अठारह में बनाया था। आपको पता होना चाहिए कि चार्ल्स बैबेज को ही क्या कहते हैं, कंप्यूटर का जनक कहते हैं या फादर फादर कहते हैं। आगे पढ़ते हैं। कंप्यूटर में प्रयुक्त माउस की बॉडी लगभग 40 वर्ष पूर्व बनाई गई थी। उस समय वह किससे बना था? तो लकड़ी का बना हुआ था। जब पहले माउस 40 साल पहले जब उसको क्रिएट किया गया, जब बनाया गया था, तो उसमें किसका प्रयोग किया गया था? तो लकड़ी का।
इंटरनेट है, इंटरनेट क्या है? तो कंप्यूटर आधारित अंतर्राष्ट्रीय सूचनाओं का तंत्र है, मतलब पूरा सिस्टम है। भारत के सर्वप्रथम स्वदेशी विकसित कंप्यूटर का नाम बताएं तो परम। परम जो है पहला स्वदेशी मतलब भारत में निर्मित जो है कंप्यूटर है। आभासी निजी परिपथ, ठीक है, वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क क्या है? यह निजी इंटर इंटरनेट पर बना कंप्यूटर परिपथ है जो प्रयोगकर्ताओं यानी यूज़र को अपनी संस्था के परिपथ में प्रवेश करने की सुविधा देता है और प्रेषित की जा रही सूचना को सुरक्षित रखता है। मतलब जो आपका आभासी निजी परिपथ होता है, वर्चुअल प्राइवेट नेटवर्क है, ये जो है इंटरनेट पर बना कंप्यूटर का एक वे है, मतलब परिपथ है, रास्ता है, जो कि यूज़र को जो होता है अपनी संस्था में प्रवेश करने, मतलब अगर उसने कोई चीज़ बनाई है तो उसमें प्रवेश करने और उसमें से जो भी चीज़ें डेटा को प्रेषित की जाती हैं, मतलब भेजी जाती हैं, उसको सुरक्षित करने के लिए ये बनाया गया है। कंप्यूटर व्यवस्था को जोड़ती है तथा विभिन्न देशों में से सूचना संकलित कर सैटेलाइट द्वारा विश्व में पहुंचाती है, उसे क्या कहते हैं? तो निकनेट कहते हैं। निकनेट क्या होता है? तो कंप्यूटर व्यवस्था को जोड़ता है तथा विभिन्न देशों में सूचना संकलित कर सैटेलाइट द्वारा विश्व में क्या करता है, पहुंचाने का काम करता है। कंप्यूटर के बारे में कथन सत्य है। जो दिए गए हैं चार कथन, आपको प्रश्न ऐसे भी बनाए जाते हैं, ख़ास तौर से जब आप पीसीएस परीक्षाएं देते हैं, यूपीएससी की परीक्षाएं देते हैं, तो उसमें आपके जो है इस तरीके के प्रश्न पूछे जाते हैं कि दोनों दोनों सही हैं या तीनों कथन गलत हैं या सभी सही हैं, इस प्रकार के। तो ये प्रश्न इसी तरीके का है कि कंप्यूटर के बारे में कथन सत्य है, तो जो दिए गए हैं फिलहाल यहाँ पे सभी सत्य है। आंकड़ों के भंडारण वाली एक जो है सक्षम युक्ति है, मतलब डेटा को स्टोर करने के लिए ये जो है एक अच्छी युक्ति है, अच्छे डिवाइस है कंप्यूटर, सही है। आंकड़ों के विश्लेषण करने में सक्षम है, मतलब डेटा का विश्लेषण करने में सक्षम है। पूर्ण गोपनीयता बनाए रखने में सक्षम है, जैसे कि आप कोई चीज़ रखे हैं सिस्टम को तो पासवर्ड डाल दिया या कोई चीज़, तो गोपनीयता बनाए रखने में भी सक्षम है। कभी-कभी वायरस द्वारा आक्रमित हो जाता है, मतलब अगर कंप्यूटर सिस्टम में वायरस चला गया तो करप्ट हो जाती है चीज़ें, उसका फाइल हो सकता है या कहो आपके पूरे सिस्टम में प्रॉब्लम आ सकती है, ठीक है। ये इस वजह से ये चारों सेंटेंस सही है। अगला देखेंगे, प्रथम इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर का आविष्कार किसने किया था? तो डॉक्टर एलन एम ट्यूरिंग ने किया था, ये ब्रिटेन के थे। आगे देखेंगे, डिजिटल कंप्यूटर विकसित किया गया था तो ब्रिटेन में, ठीक है, किया गया था। आगे देखेंगे, ब्लूटूथ तथा वाईफाई के बीच क्या अंतर है। कल हमने ब्लूटूथ के बारे में आपको बताया था कि भाई अब ब्लूटूथ है तो उसका एक लिमिटेड रेंज होता है, जो कि क्या था, वायरलेस वायरलेस कनेक्शन को एक डिवाइस से दूसरे डिवाइस को जोड़ने के लिए काम आता है। ये चीज़ें आप करते भी हैं, वाईफाई का यूज़ भी अब आप करते हैं, तो देख लीजिए ब्लूटूथ जो होता है 2.4 गीगा हर्ट्ज, जी एच जेड जो लिखा है इसे गीगा हर्ट्ज पढ़ते हैं। रेडियो फ्रिक्वेंसी स्पेक्ट्रम प्रयुक्त करता है, जबकि वाईफाई 2.4 गीगाहर्ट्ज़ आवृत्ति पट्टी मतलब फ्रिक्वेंसी स्पेक्ट्रम प्रयुक्त करता है। आगे बढ़ते हैं। अगला दिया है, वीडियो मेल में हम भेज सकते हैं। जो वीडियो होता है उससे उस मेल में क्या कर सकते हैं, तो ग्राफिक्स, वीडियो क्लिप और वीडियो मैसेजेस भेजे जा सकते हैं। एम एस वर्ड प्रयोग किया जाता है पद्यांश डाटा संशोधन में, मतलब पैराग्राफ लिखने में और उसको करेक्शन करने में एम एस वर्ड का प्रयोग करते हैं। शासन के लिए कंप्यूटरों के प्रयोग को क्या कहते हैं, तो ई गवर्नेंस, ठीक है, गवर्नमेंट के लिए ई गवर्नेंस। सी ए डी का तात्पर्य बताइए। सी ए डी का मतलब क्या होता है, कंप्यूटर एडेड डिज़ाइन। डाटा का एक वचन क्या है, मतलब डेटम। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड किसके एग्जाम्पल है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का। और सॉफ्टवेयर को यदि आपको डिटेल में जानना है तो चैनल पे कुछ वीडियो अवेलेबल होंगे, आप वहाँ से देख सकते हैं। के वी एस एग्ज़ाम के लिए मैंने चीज़ें बताई थी। आगे बढ़ते हैं। कंप्यूटर शब्दावली में यू एस बी का फुल फॉर्म क्या होता है, तो यूनिवर्सल सीरियल बस होता है, यूनिवर्सल सीरियल बस। कंप्यूटर में पासवर्ड सुरक्षा करता है तंत्र के अनाधिकृत अनाधिकृत अभिगमन को, मतलब किसी भी डेटा को कोई इसमें से आपका ले नहीं सकता, तो अनाधिकृत ही हुआ कि अगर आप नहीं जो चाहते उसको कोई उसमें ले नहीं सकता है। कंप्यूटर में पासवर्ड, कंप्यूटर का पासवर्ड आप लोग फ़ोन में यूज़ करते ही हैं पासवर्ड, तो जो उसका सेंस है वही ठीक कंप्यूटर का भी है, आप समझ सकते हो। आगे देखिए, डिजिटल कंप्यूटर किस सिद्धांत पर कार्य करता है, तो लॉजिकल सिद्धांत पर कार्य करता है। कंप्यूटर आंकड़ों आंकड़ों की त्रुटियों को प्रदर्शित करता है। बग, बग क्या होता है, कंप्यूटर एरर जो होते हैं, ठीक है, कंप्यूटर में जो त्रुटियां होती हैं उसे बग कहते हैं, और उन्हीं त्रुटियों को जब सुधार दिया जाता है तो उसे डीबगिंग कहते हैं, डीबगिंग यूज़ करते हैं। आप लोगों को मैं कुछ वीडियो प्रोवाइड कराऊंगी जिस कंप्यूटर की शब्दावली से होगी। देखिए, जो भी सब्जेक्ट होते हैं उसकी एक मेन शब्दावली होती है जिसके अर्थ को जानना ज़रूरी होता है। कंप्यूटर के एरिया में कुछ वर्ड यूज़ किए जाते हैं जिसके बारे में आपको पता होना चाहिए, उससे भी प्रश्न देखने को मिलते हैं, तो मैं आपको उसको इसकी वीडियो भी जल्द प्रोवाइड कराऊंगी। आगे बढ़ते हैं। ब्लॉग शब्द दो शब्दों का संयोजन है। वेब ब्लॉग, वेब ब्लॉग को ही ब्लॉग कहते हैं। गूगल, अल्टा विस्टा तथा साइंस डायरेक्ट क्या है, तो सर्च इंजन के नेम है। मूल निवेश निर्गम प्रणाली कंप्यूटर में विद्यमान रहती है हार्ड डिस्क में। योजना बनाने में प्रयुक्त डाटा यंत्र प्रायः कहा जाता है, तो निर्णय विश्लेषण यंत्र को एस एम जो है एस एम एस का फुल फॉर्म पूछा गया है, जो आप लोग एस एम एस करते हैं तो short messaging service. Virtual memory का आकार जो है निर्भर किस पे करता है, तो डिस्क स्पेस पर निर्भर करता है। ईरान के कंप्यूटरों में पकड़ा गया जो है स्टमसनेट वर्ग, कृमि जिसे कहते हैं वर्ग क्या है? तो नाभिकीय सेंट्रीफ्यूजों को नष्ट करने का द्वेषपूर्ण प्रोग्राम है। कमांड्स को ले जाने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? एग्जीक्यूटिंग कहते हैं। जैसे आपने अपने कंप्यूटर सिस्टम में कोई इंस्ट्रक्शन दिया और वो एग्जीक्यूट होता है, तो आप कहते हैं ना जो आपने कमांड दिया वो आगे की प्रक्रिया में बढ़ रहा है, मतलब प्रोसेसिंग स्टार्ट है, उसे हम कहते हैं एग्जीक्यूटिंग। आगे बढ़ते हैं, कार में लगा हुआ गति मानक कंप्यूटर निरूपित करता है, तो एनालॉग कंप्यूटर को। कौन सी मेमोरी का सबसे कम एक्सेस समय है? तो कैश मेमोरी। कैश मेमोरी ही सबसे तेज़ मेमोरी होती है, मैंने सबसे ऊपर ही आपको बताया था। चित्र संदेश निजी इनबॉक्स में कितने दिन रहते हैं? तो तीस दिन तक रहते हैं। जो संदेश होते हैं जो कि इनबॉक्स में आते हैं, कोई अगर आपको मेल भेजता है तो आपके इनबॉक्स में होता है, और सेंड जो होते हैं बॉक्स, उससे आपने कोई मेल भेजा है वहाँ रहता है। ड्राफ्ट भी होता है उसमें ऑप्शन, ड्राफ्ट में क्या होता है, जैसे आपने कोई चीज़ लिखी लेकिन उसको सेंड नहीं किया, लिखना ही ज़रूरी नहीं है, कोई इमेज कोई भी चीज़ हो सकती है उसमें। सिम का फुल फॉर्म बताना है आपको। सिम सभी लोग यूज़ करते हैं, तो इसका फुल फॉर्म होता है जो है सब्सक्राइबर आइडेंटिटी मॉड्यूल। माइक्रोसॉफ्ट क्या है? तो सॉफ्टवेयर विक, विकास करने वाली एक संस्था है। एक पेन ड्राइव है, एक जो है हटाई जाने वाली द्वितीय भंडारण एक, एक कुल मिला के पेन ड्राइव पूछा गया क्या है, तो सेकेंडरी मेमोरी है ये। विश्व कंप्यूटर साक्षरता दिवस कब मनाया जाता है? दो दिसंबर को मनाया जाता है। विकास के लिए सूचना प्रौद्योगिकी का अधिकाधिक उपयोग रणनीति क्या है? तो आंध्र प्रदेश सरकार की। आईसी चिपों द्वारा निर्मित प्रथम डिजिटल कंप्यूटर जाना जाता है आईबीएम सिस्टम 360, इसका पूरा नाम ही है। फ्लैश मेमोरी के बारे में निम्न कथन सही है, जो दिया है फ्लैश मेमोरी के बारे में सभी कथन है, आइए एक एक करके जान लेते हैं। यह डिजिटल कैमरा, लैपटॉप आदि जैसी युक्तियों में सूचना संग्रह के लिए प्रयुक्त होता है। यह विस्तृत ताप परास जो है माइनस फोर्टी डिग्री सेल्सियस से प्लस एट्टी फाइव डिग्री सेल्सियस में कार्य कर सकता है। यह कम शक्ति का जो है उपयोग करता है। कंप्यूटर प्रोग्राम के लिए दूसरा नाम बताइए, तो कंप्यूटर सॉफ्टवेयर। सॉफ्टवेयर होते क्या हैं? तो प्रोग्राम्स के कलेक्शन ही होते हैं जिसको हम सॉफ्टवेयर कहते हैं। तो वही पूछा है कि कंप्यूटर जो प्रोग्राम है उसको दूसरा नाम क्या दे सकते हैं, तो उसको हम कंप्यूटर सॉफ्टवेयर कह सकते हैं। लिखित प्रोग्राम जिसके कारण कंप्यूटर वांछित तरीके से कार्य करता है उसे क्या कहते हैं? सॉफ्टवेयर। वही चीज़ है। आईबीएम का पूर्ण रूप बताइए, इंटरनेशनल बिजनेस मशीन। कंप्यूटर का मुख्य पटल कहलाता है तो मदरबोर्ड कहलाता है। किसके बारे में विश्व का सबसे सस्ता टैबलेट पीसी होने का दावा किया जाता है? तो आकाश। आगे बढ़ते हैं। स्काई ड्राइव किस कंपनी की क्लाउड कंप्यूटिंग सेवा का नाम है? तो ये है माइक्रोसॉफ्ट। विद्या वाहिनी परियोजना किस पर बल देती है? तो कंप्यूटर साक्षरता पर। आपसे पूछा जा सकता है विद्या वाहिनी परियोजना किससे संबंधित है? तो कंप्यूटर शिक्षा से संबंधित है, इस बात को ध्यान में रखेंगे। आगे बढ़ते हैं।
देखिए, अगला दिया है, भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण जीएसआई ने भूकंप की दृष्टि से खतरनाक क्षेत्रों की पहचान करने हेतु देश भर में कितने जीपीएस स्टेशनों की स्थापना की है? तो 22 जीपीएस स्टेशनों की स्थापना की गई थी। भारत का पहला जैव प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय स्थापित करने की योजना किस राज्य सरकार ने बनाई, बना रही है? तो गुजरात सरकार ने। देखिए अगला है, श्री स्वाभिमान स्वाभिमान पहल प्रारंभ करने वाला जो है मंत्रालय कौन सा है? तो इलेक्ट्रॉनिक और सूचना प्रौद्योगिकी। प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कर रहे छात्रों को निःशुल्क अध्ययन सामग्री उपलब्ध कराने हेतु दिशारी ऐप किस राज्य ने लॉन्च किया है? तो ये राजस्थान राज्य ने लॉन्च किया है। देखिए, आपको ये सारे प्रश्न जानना इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि ये आपके कंप्यूटर लिटरेसी से ही रिलेट करते हैं प्रश्न। आगे बढ़ते हैं। भारत में राष्ट्रीय ई मोबिलिटी कार्यक्रम का शुभारंभ किया गया था कब? तो सात मार्च 2018 को। जो है कॉमकॉस समझौता का जो है पूछा गया है कि इसका फुल फॉर्म बताइए। C O M C A S A कुल मिला के इसका फुल फॉर्म क्या हो? तो उसका फुल फॉर्म आपका हो जाएगा कम्युनिकेशंस, ठीक है, कंपेटिबिलिटी एंड सिक्योरिटी एग्रीमेंट। आगे बढ़ते हैं। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने राष्ट्रीय डिजिटल संचार नीति को स्वीकृति कब प्रदान की थी? 26 सितंबर 2018 को। भारत का प्रथम 5G network परीक्षण कहाँ संपन्न हुआ? तो मानेसर गुरुग्राम में, गुरुग्राम में। आगे देखते हैं, वाईमैक्स किससे संबंधित है? तो संचार प्रौद्योगिकी से संबंधित। ध्यान देंगे, संचार है ना कि सूचना। संचार नेटवर्क प्रणाली में वायर वॉल जो होता है, फायर वॉल का प्रयोग किस लिए करते हैं? फायर वॉल से ही मतलब पता चल रहा है, एक नाम से समझ सकते हैं कि वॉल ऐसा कि जो कि कोई भी अनधिकृत डाटा आए, मतलब अनचाहा चीज़ आए, उससे आपके सिस्टम को की सुरक्षा करने के लिए। साइबर लॉ की शब्दावली में डॉस अभी पहले भी आया था, मैंने इसको बता ही दिया था कि डिनायल ऑफ सर्विसेज होता है। अगर साइबर लॉ ना दे, अगर आमतौर पे पूछे डॉस का फुल फॉर्म तो आप बताएंगे डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम। आगे बढ़ते हैं, साइबर स्पेस अपलोड और प्रकाशीय भंडारण तथा डोमेन में से सूचना प्रौद्योगिकी की शब्दावली कौन सी नहीं है? तो प्रकाशीय भंडारण। आगे बढ़ते हैं, सूचना प्रौद्योगिकी की शब्दावली का भाग है तो प्रोटोकॉल, लर्निंग और आर्ची। एक कार्बन माइक्रोफोन सबसे श्रेष्ठ प्रयुक्त होता है टेलीफोन में। प्रथम थ्री डी दूरदर्शन प्रसारण प्रायोगिक तौर पर प्रवृत्त किया गया है तो अमेरिका ने। साइटोट्रॉन ऐसा संयंत्र है जिससे उत्पन्न किया जाता है कृत्रिम मौसम को। आगे बढ़ते हैं, 24 जून 2020 को एप्पल द्वारा लॉन्च किए गए नए ऑपरेटिंग सिस्टम का क्या नाम था? तो iOS 14। ऑफलाइन जो है अरब अरबों लोगों को जोड़ने के लिए फेसबुक द्वारा 2019 में स्थापित किए जाने वाले इंटरनेट उपग्रह का क्या नाम है? तो एथेना है, एथेना नाम था।
इंटरनेट की उपलब्धता सभी के लिए सुलभ कराने के उद्देश्य से केंद्र सरकार ने देश में नेट न्यूट्रलिटी की मंजूरी दी। कब? 11 जुलाई 2018 को। वह कंपनी जिसने जून 2020 को नोकिया के सहयोग से विश्व की सबसे बड़ी डायनामिक स्पेक्ट्रम रिफाइनिंग जो है योजना को भारत में लागू किया, वोडाफोन आइडिया ने। वह राज्य जहां की सरकार ने सीवर सफाई के लिए रोबोट का इस्तेमाल करने की घोषणा की, केरल। अगला है सुपर कंप्यूटर मैजिक क्यूब किस देश ने बनाया है? तो चीन ने बनाया है। माइक्रो कंप्यूटर को जो है टेलीफोन से कौन सी पद्धति द्वारा या व्यवस्था जोड़ती है? तो मॉडेम जोड़ती है। इस सीरीज़ में इतने ही प्रश्न हैं। आप उम्मीद है आपको चीज़ें समझ में आ रही होंगी। आप इस वीडियो को रिवीजन करिएगा, एक बारी देखने से चीज़ें नहीं याद होंगी और उन लोगों के लिए फ़ायदेमंद होगा जिनको पहले से कॉन्सेप्ट क्लियर होगा, नहीं तो फिर ये रटने वाली बात होगी कि आप पढ़ रहे हो और आपको याद करना है। और अगर आपके एग्ज़ाम नज़दीक है तो आपके पास यही रास्ता है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा रिवीजन करिए, वो रिवीजन चाहे जहाँ से भी आप कर सकते हैं। इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। नेक्स्ट टॉपिक के साथ हम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए टेक केयर, जय हिंद।